हेलो बच्चों, तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं एक नया चैप्टर, इसका नाम है Hydrocarbons. Hydrocarbons जैसा कि आप सभी जानते हो कि इसके अंदर हम मेनली फोकस करेंगे उन ऑर्गेनिक कंपाउंड्स में जिनके अंदर सिर्फ और सिर्फ कार्बन और Hydrogen प्रेजेंट है। बट इसके अलावा आप सभी जानते हो कि एक ऑर्गेनिक कंपाउंड में आपके अलग-अलग जो दूसरे हेटेरो एलिमेंट्स है वो भी मौजूद हो सकते हैं और डिफरेंट डिफरेंट फंक्शनल ग्रुप्स में आप वैसे भी ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, दूसरे क्लोरीन, हेलोजन्स, कई सारे आप फंक्शनल ग्रुप्स देखते हो। बट यहाँ पे हमारा मेन फोकस सिर्फ उन ऑर्गेनिक कंपाउंड पे जिनमें कार्बन और Hydrogen मेजरली है, जिसमें कि अगर हम एलिफेटिक कंपाउंड्स की बात करें तो यहाँ पे आपके एल्केन्स, एल्कीन्स और एल्काइंस आ जाते हैं। उसके अलावा कुछ एरोमेटिक Hydrocarbons की भी हम बात करेंगे जिसमें स्पेशली हमारा मेन फोकस जो है वो बेंजीन के ऊपर होगा। ठीक है, तो ये सभी कुछ और इनसे रिलेटेड पूरी की पूरी Chemistry आप लोगों को डिस्कस करनी है इस चैप्टर में। तो फिलहाल तो हम लोग यहाँ पे NCERT Exercise Solutions के साथ स्टार्ट करते हैं, बट बहुत जल्द इस पूरे चैप्टर की समरी मैं आपके पास में ले आऊंगी। ठीक है, मे बी मेरे को एक या दो दिन लगेंगे और ये चैप्टर समरी आपको तैयार करके मैं यहाँ पे पब्लिश कर दूंगी। चलिए, तो अब हम सबसे पहले स्टार्ट करते हैं हमारी क्वेश्चन नंबर वन के साथ में। So the question number one is how do you account for the formation of ethane during chlorination of methane? ठीक है, इसमें आपसे पूछा जा रहा है कि ethane का अगर आपको फॉर्मेशन करना है किस तरह से methane का chlorination करके, तो उसको आप किस तरह से एक्सप्लेन करोगे। ठीक है, आप सभी जानते हो कि ये जो रिएक्शन होती है जिसमें कि आप, अ, बेसिकली हायर Hydrocarbons को फॉर्म कर सकते हो, uh, किसकी हेल्प से, क्लोरीन की हेल्प से, सनलाइट के प्रेजेंस में। ये रिएक्शन एक तरह का फ्री रेडिकल रिएक्शन है। ठीक है, ये एक तरह का क्या है, फ्री रेडिकल रिएक्शन, और ये एक फोटोकेमिकल रिएक्शन है, यानी कि ये रिएक्शन जो है ये लाइट की प्रेजेंस में होगी। अगर आप कुछ देर के लिए क्लोरीन को अगर आप methane के साथ में रख दोगे और आप सोचोगे कि कुछ टाइम बाद ethane बन जाएगा, कुछ नहीं होने वाला। अगर आपने इस रिएक्शन को डार्क में किया है या फिर लैब के अंदर किया है जहां पे कोई लाइट नहीं है, सनलाइट नहीं है, ठीक है, तो ये रिएक्शन कुछ भी नहीं होगी, वैसे के वैसे ही रखी रहेगी। So this is very important कि फर्स्ट ऑफ ऑल ये सनलाइट के प्रेजेंस में की जाए। सनलाइट को आप जनरली जानते हो उसकी एनर्जी किसके इक्वल होती है, एच न्यू। इसको हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं Structure of Atom में, राइट right? उसके अलावा इस इस रिएक्शन में जो बॉन्डिंग होगी, जो बॉन्डिंग ब्रेक हो रहा है, जो नए नए इसमें इंटरमीडिएट्स बन रहे हैं, तो वो सबके सब जो है ये free radicals होंगे। ठीक है, अब ये रिएक्शन होता किस तरह से, तो जैसे कि मैंने कहा इसका जो मैकेनिज्म है वो एक फ्री रेडिकल चेन मैकेनिज्म है जिसमें कि हम chlorination को देखते हैं। सो फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे तीन स्टेप्स होते हैं। सबसे पहला है कि एक रेडिकल को बनना पड़ेगा, राइट। तो सबसे पहला जो स्टेप है उसमें एक रेडिकल का इनिशिएशन होगा। सेकंड में जब एक रेडिकल बन गया तो वो रेडिकल आगे जाके क्या करने वाला है, किस तरह से वो प्रोपेगेट करेगा, किस तरह से वो मूव करेगा, किस तरह से वो दूसरों के साथ कंबाइन करेगा, इसको कहते हैं प्रोपगेशन। और जो तीसरा स्टेप होता है टर्मिनेशन, इसका मतलब कि अब आपका रेडिकल बन भी चुका है, उसने दूसरे के साथ जिसके साथ रिएक्ट करना था कर भी लिया है, लेकिन रेडिकल्स इतने रिएक्टिव होते हैं, इतने रिएक्टिव होते हैं ना कि उनको फिर जरूरत होती है कि कहीं ना कहीं पे उनको बंद, मतलब रिएक्शन को एंड किया जाए।
अदरवाइज क्या होगा कि अगर आप उसको खुला छोड़ दोगे तो वो रिएक्शन आगे से आगे, आगे से आगे, आगे से आगे होती रहेगी। जो मॉलिक्यूल्स बन चुके हैं उन्हीं को वो वापस से तोड़ के वापस से, मतलब वो एक, एक कंटिन्यूअस प्रोसेस है, रेडिकल का रिएक्शन चलता रहेगा because of their high reactivity. तो हमें क्योंकि हमारा डिजायरेबल प्रोडक्ट चाहिए, सो दिस इज इंपॉर्टेंट कि हम उसे कहीं पे जाके टर्मिनेट करते हैं, ठीक है। तो ये सारे स्टेप्स होते हैं। तो सबसे पहला जो इनिशिएशन स्टेप है, इनिशिएशन स्टेप में क्या होगा कि जो आपका क्लोरीन का molecule है जब वो एच के प्रेजेंस में आएगा तो उसका हो जाएगा होमोलिसिस। होमो का मतलब होता है सेम, ठीक है, और लिसिस जो वर्ड है ना इसका मतलब होता है ब्रेकडाउन, टूटना, ठीक है। इसका मतलब एक जैसे तरीके से टूटने को आप क्या कहोगे, होमोलिसिस कहोगे। और ये होमोलिसिस किसके अंदर हो रहा है, ये सनलाइट के प्रेजेंस में हो। किसका रहा है, क्लोरीन molecule का, जिसमें कि एक बॉन्ड आप सभी जानते हो दो इलेक्ट्रॉन से मिलकर बनता है। अगर एच के प्रेजेंस में ये बॉन्ड टूट जाए तो एक इलेक्ट्रॉन एक क्लोरीन के पास चला जाएगा, दूसरा इलेक्ट्रॉन दूसरे क्लोरीन के पास चला जाएगा। और इस तरह का एरो जो यहाँ पे हम शो करते हैं नॉर्मल एरो से थोड़ा सा डिफरेंट है, तो इसमें सिर्फ हाफ ही एरो है, इस वजह से इसको हाफ हेडेड एरो कहते हैं और उसके अलावा इसको फिश हुक एरो भी कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपके दो रेडिकल्स बन जाते हैं, क्लोरीन रेडिकल। तो यहाँ पे हमारा क्या हुआ, रेडिकल जो है वो जनरेट हो चुका है। अब ये रेडिकल आगे जाके अपना काम करेगा, यानी कि methane के साथ में कंबाइन करेगा, ठीक है। अब methane में भी क्या होता है, methane के अंदर क्या है, बेसिकली मैं स्ट्रक्चर यहाँ बना देती हूँ। तो यहाँ पे इस तरह से चार Hydrogen methane के ऊपर लगे होते हैं। आप हमेशा एक बात ध्यान रखना, free radicals के जब हम रूल्स पढ़ते हैं तो उसमें एक रूल ये होता है कि जो रेडिकल्स जितना ज्यादा छोटे एटम के ऊपर होता है वो उतना ज्यादा रिएक्टिव होता है, यानी कि उसकी स्टेबिलिटी उतनी कम होती है। तो बेसिकली अगर ये बॉन्ड यहाँ से ब्रेक हो जाए तो एक रेडिकल CH3 radical बनेगा और एक रेडिकल H radical बनेगा। अब जब Cl radical इससे आएगा इनके पास में, तो उसके पास में दो दो पॉसिबिलिटीज हैं, वो CH3 radical के साथ भी कंबाइन हो सकता है, H radical के साथ भी हो सकता है। एक्चुअल प्रोसेस में दोनों के साथ कंबाइन होगा, लेकिन किसके साथ रिएक्ट करने की रिएक्टिविटी ज्यादा है, किसके साथ टेंडेंसी ज्यादा है, तो जैसा कि मैंने कहा जितना छोटा रेडिकल, Hydrogen एटम तो बहुत छोटा सा है, जितना छोटा छोटे एटम पे रेडिकल होगा उसकी अनस्टेबिलिटी ज्यादा होगी, तो मतलब उसकी रिएक्टिविटी बहुत ज्यादा होगी। तो ये Hydrogen और ये क्लोरीन फटाफट से एक दूसरे के साथ में मिल जाएंगे और क्या बना देंगे, HCl। और साथ में बताओ क्या बन गया, साथ में रिलीज हो जाएगा CH3 radical, ठीक है। सभी रेडिकल ज्यादा रिएक्टिव होते हैं, बट जितना छोटे एटम के ऊपर रेडिकल, छोटे molecule के ऊपर रेडिकल होगा उसकी उतनी ज्यादा रिएक्टिविटी होगी। अब ये CH3 radical जब फिर और क्लोरीन molecule से इस तरह से कंबाइन करेगा तो एक ना एक स्टेट आएगी जब क्या होगा, CH3Cl आपका बन जाएगा और एक और Cl radical release होता रहेगा। तो हर स्टेप में आप क्या देख रहे हो कि रेडिकल्स रिलीज होते रहेंगे। तो ये प्रोसेस सिर्फ ये दो रिएक्शंस नहीं है, ढेर सारी रिएक्शंस साथ के साथ पैरेलली चलती रहती है।
बट हमें क्या चाहिए, हमें हमारा प्रोडक्ट चाहिए, तो हमें इसको कहीं तो टर्मिनेट करना पड़ेगा। तो हम जब इसका टर्मिनेशन करते हैं तो इस चीज का ध्यान रखते हैं कि हमारे कंपाउंड के अंदर काफी सारा जो Cl रेडिकल है वो CH3 रेडिकल के साथ में कंबाइन होके या तो CH3Cl बना ले, या फिर ये जो CH3 रेडिकल यहाँ पे फॉर्म हुआ था, ये CH3 रेडिकल, ये किसी दूसरे CH3 रेडिकल के साथ में कंबाइन होके क्या फॉर्म कर ले, ethane कर ले। तो जिस पोजीशन पे आप देखते हो कि हाँ सफिशिएंट अमाउंट ऑफ ethane बन चुका है, ठीक है, साइड रिएक्शंस बहुत सारी होंगी, साइड प्रोडक्ट्स बहुत सारे होंगे, बट जिस पॉइंट पे आप देखो कि अच्छा खासा ethane इकट्ठा हो चुका है तो वहां पे आप इस रिएक्शन को टर्मिनेट करा देते हो, ठीक है। तो ये पूरा का पूरा प्रोसेस होता है, एक मैकेनिज्म होता है जिसमें कि सबसे पहले फ्री रेडिकल जनरेट होगा, इसको हम इनिशिएशन प्रोसेस कहेंगे, फिर propagation होगा जिसमें रेडिकल रैंडमली किसी के भी साथ में कंबाइन होगा, और थर्ड स्टेप में जो आपका डिजायरेबल प्रोडक्ट है जब वो आपको ठीक ठाक क्वांटिटी में मिल जाता है तो आप उसको टर्मिनेट करा देते हो, यानी कि उसको आइसोलेट कर लेते हो, ठीक है। तो ये सारे के सारे प्रोसेस हैं। सो आई गेस कि आपको ये समझ में आ गया होगा कि हमने किस तरह से methane से क्या फॉर्म कर लिया, methane से हमने ethane फॉर्म कर लिया एच न्यू की प्रेजेंस में, और साथ में आपको एक, अ, molecule डालना पड़ा, वो कौन है, Cl2, ठीक है। तो ये था हमारा question, question number one from this chapter. So I guess कि आपको ये समझ में आ गया होगा। अगर फिर भी आपको यहाँ पे डिफिकल्टी लग रही है, नहीं समझ में आ रहा है क्या होमोलिसिस हेट्रोलिसिस हो रहा है, तो चिंता मत करो, ये पहला क्वेश्चन है इस चैप्टर का। इस तरह के जब हम ढेर सारे क्वेश्चंस आगे की क्लासेस में करेंगे तो सब आपको क्लियर हो जाएगा, बिलीव मी, ठीक है। थोड़ा सा ट्रस्ट करो और सब हो जाएगा, राइट। पर एक छोटी सी सजेशन मैं आपको जरूर देना चाहूंगी कि अगर आप पहली बार इस चैनल पे आ रहे हो और डायरेक्टली आप इसी चैप्टर से स्टार्ट कर रहे हो तो हो सकता है कि थोड़ी दिक्कत हो अगर आपके Organic Chemistry के बेस इतने स्ट्रांग नहीं है। तो आप एक काम करना कि इससे पहले मैंने ऑलरेडी, uh, जनरल Organic Chemistry या फिर some basic concepts, uh, some basic, uh, techniques and principles in Organic Chemistry, जो कि Class 11 का चैप्टर नंबर 12 है, उसके सभी क्वेश्चंस मैंने डिस्कस कर लिए हैं और बहुत जल्द उसका भी जो एक चैप्टर समरी मैं आप लोगों के सामने ले आऊंगी, तो आप प्लीज उसको एक बार जरूर रेफर कर लेना। उससे क्या होगा कि आपका बेस स्ट्रांग हो जाएगा। अगर आपको इंग्लिश भी बोलनी है, आपको एक इंग्लिश का सेंटेंस बनाना है, तो सबसे पहले आपको अल्फाबेट्स आने चाहिए। वही बात है, अगर आप Organic Chemistry के अंदर जंप कर रहे हो, Organic Chemistry का आगे समंदर पड़ा है यहाँ पे, ना सिर्फ इस चैप्टर में, आगे आने वाली बहुत सारे क्लास ट्वेल्थ की Organic Chemistry भी मैं साथ का साथ ही कवर करवा दूंगी इस चैप्टर के जस्ट बाद में। तो बहुत सारी ऑर्गेनिक के रिएक्शंस हैं, तो इसके लिए ये जरूरी है कि सबसे पहले आप जो पुराने Organic Chemistry के बेसिक फंडामेंटल्स हैं उन पे थोड़ी सी पकड़ बना लो, ठीक है। तो ये था हमारा आज का टॉपिक, आई गेस कि आपको समझ में आया होगा। अब हम नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे एक नए क्वेश्चन के साथ में, क्वेश्चन नंबर सेकंड के साथ। So till then take care, good bye. And अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है लेकिन इन्फॉर्मेशन अच्छी लगती है, समझ में आते हैं कॉन्सेप्ट, तो देरी मत करो, चैनल को सब्सक्राइब करो ताकि चैनल ग्रो होगा, आपकी नॉलेज ग्रो होगी, ठीक है। चलिए, ओके बाय, टेक केयर।